नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रो सुभाष शर्मा आज आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं बुध के बारे में। देखिए, नवरात्रों का पावन जो है पर्व चल रहा है और इन नौ दिनों में बुध की उपाय की जो है विधि इन नवरात्रों में अगर हम करें तो जो है ये सौ गुना फल देती है। जिन लोगों की कुंडली में बुध खराब है वो लोग इन नवरात्रों के दिनों में अगर जो है बुध संबंधी उपाय करते हैं तो उनके जो है बुध के जो नेगेटिव इफेक्ट उनको मिल रहे हैं। बुध किसी भी हालात का, मंदी हालात का जो है आपके टेवे में अगर पड़ा हुआ है या वर्षफल में जो है बुध मंदी हालात का आ रहा है तो इन नौ दिनों के अंदर अंदर अगर वो बुध के उपाय करते हैं तो उनको जो है इसका मन माफिक फल मिलेगा और जो है बुध की मंदी हालात भी ठीक होगी। इसके पीछे हम कारण जान लेते हैं कि इसके lal kitab का नौ दुर्गों जो है नवदुर्गा के दिन जो है नौ दिन, इन दिनों में क्या रीज़न बनता है कि इनका उपाय ज़्यादा फलीभूत होता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, पेज नंबर 156 वॉल्यूम 1 1952 की lal kitab अगर आप खोल के देखेंगे तो वहाँ पे उपाय संबंधी चीज़ में हर एक ग्रह से संबंधित देवी और देवताओं का वर्णन किया गया है और उनके साथ साथ चीज़ों का भी जो है दान क्या करना है, आपको क्या उपाय संबंधी जो है सामग्री, जैसे कि बुध के लिए जो वहाँ पे लिखा गया है मूंग सालम। मूंग सालम का मतलब होता है साबुत मूंग की दाल, और जो है उसके साथ साथ लिखा है जिमीकंद। जिमीकंद की जगह वहाँ पे जो है उर्दू शब्द में लिखा है जमुर्दम। तो ये चीज़ें हम जो है बुध मंदे के, जब हमारे टेवे में जब बुध मंदी हालात का होता है तब हम लोगों को आ, साबुत मूंग और जमुर्दम यानी कि जिमीकंद, जो कि जमीकंद जो कि सब्जी बनती है जिसकी मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है, सब्जी वाले की ठेली पे मिल जाता है, मंडी सब्जी मंडी में मिल जाता है, इसका आप दान कर सकते हैं। अब बुध मंदे की क्या हालात होती हैं, बुध मंदे के बारे में मैं पहले बता ही चुका हूँ। जैसे कि बुध अगर मान लीजिए खाना नंबर तीन में है, खाना नंबर पाँच में है, खाना नंबर आठ में है, खाना नंबर नौ में है, खाना नंबर बारह में है, इन हालातों या फिर इसके साथ साथ जो है बुध किसी अपने दुश्मन ग्रह के साथ बैठ गया हो, मान लीजिए मंगल के साथ बैठा हो, मान लीजिए जो है केतु के साथ बैठ गया हो या राहु के साथ उसका कनेक्शन बन रहा हो, तब बुध मंदा हो जाता है। बुध बृहस्पति के साथ आ जाए तब भी मंदा हो जाता है, उसके जो है फल जो है मंदे हो जाते हैं। अब आपके टेबे में कई कंडीशंस हो सकती हैं कि बुध आपका मंदा है। अब बुध मंदा हो जाएगा तो बुध के जो मंदे असर क्या आएंगे, आपकी बहन, बुआ, मौसी, इनको प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी, आपकी बोल चाल में फ़र्क आ जाएगा, यानी कि आपकी जो एक कम्युनिकेशन होती है लोगों को अट्रैक्ट करने की वो नहीं हो पाएगी, आपका कॉन्फिडेंस डाउन रहेगा, आपकी हेल्थ की कोई ना कोई इश्यूज़ रह सकते हैं, आपको स्किन की या फिर जो है आपको जो है जॉइंट्स वगैरह की, क्योंकि जॉइंट्स वगैरह में भी हमारी नर्व्स आती हैं, नर्व्स वगैरह यानी कि जो नाड़ियाँ होती हैं उनकी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ साथ आपको दांतों की प्रॉब्लम हो सकती है। आप अगर फाइनेंस को लेके परेशान हैं या आपको पैसे संबंधित दिक्कतें हो रही हैं तो यहाँ पर बुध का कारण हो सकता है, क्योंकि बुध भी हमारा लेन देन और जो है हमारी बोलचाल को रिप्रेजेंट करता है, हमारी पैसे संबंधी कैसे हम पैसा कमाते हैं अपनी बोलचाल से, वो चीज़ें दर्शाता है। इसके साथ साथ अगर आप बिजनेस में हैं तो बिजनेस में आप जो है लोगों को नहीं अट्रैक्ट कर पाओगे, अपने कस्टमर को नहीं आपने लुभा पाओगे, आपकी कॉन्फिडेंस डाउन रहेगा। ये सब चीज़ें जो है बुध मंदे की निशानी है। अब बुध मंदा अगर हो और साथ में राहु का भी कनेक्शन हो जाए या फिर राहु भी मंदा हो जाए, तब ऐसे केस में lal kitab में ये लिखा है या तो पागल, या तो पागल खाना, या दवा खाना, या वीराना, यानी कि ऐसा इंसान जो है बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों में अपनी लाइफ काटता है। और साथ ही साथ बुध मंदा जो होगा, अब बुध मंदा होते ही आपको जो है आपके घर की सीढ़ियाँ वगैरह तोड़वाएगा या फिर आप घर में जो है सीढ़ियाँ वगैरह तोड़ेंगे। आपके घर में किसी को मानसिक समस्याएं रह सकती हैं, आपकी बहन परेशान रह सकती है, आपकी बुआ या मौसी, इन सबको दिक्कतें रह सकती हैं। ओवरऑल अगर मैं व्याख्या करने लग जाऊं तो बुध से संबंधित बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको व्याख्या इस पोस्ट में करना नामुमकिन सा हो सिद्ध हो जाएगा। तो मैं आपको एक सिर्फ शॉर्ट में डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। बुध को सर्वशक्तिमान कहा गया क्योंकि बुध से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि बुध ही आपकी बुद्धि है। बुद्धि से आप चाहे कुछ भी काम कर सकते हैं। जहाँ पर तलवार की ज़रूरत नहीं होती, जब तलवार की ज़रूरत हो या फिर तलवार की ज़रूरत पड़ रही हो, वहाँ पर आप अपनी बुद्धि से जो है अपने मुश्किल से मुश्किल समय को भी टाल सकते हो। इतनी पावर होती है बुद्धि की। तो बुद्धि को सही रखने के लिए ये नवरात्र के जो दिन हैं, इन दिनों में lal kitab के अगर हम अकॉर्डिंग, lal kitab के उपाय के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो बुध की जो अधिष्ठित देवी हैं या फिर जो अदृश्य शक्ति हैं वो माँ दुर्गा हैं। तो माँ दुर्गा के नौ स्वरूप की इन नौ दिनों में पूजा होती है। और जो अभी सेकंड नवरात्र चल रहा है, आज का सेकंड नवरात्र है, ये है माँ ब्रह्मचारिणी की, जो इस दिन जो उन दुर्गा माता का स्वरूप है उनकी पूजा की जाती है। तो ब्रह्मचारिणी का पहले हम मतलब समझ लेते हैं कि क्या है। ब्रह्म मतलब तप और चारिणी का मतलब आपका आचार वगैरह, ये ऑल ऑल ओवर चीज़ जो है आप कैसे जो है लाइफ स्पेंड करते हैं। तो ब्रह्मचारिणी का मतलब यही हुआ तप आचरण करने वाली माँ। अगर हम ब्रह्मचारिणी यानी कि सेकंड नवरात्रि की दिल से पूजा करते हैं, देखिए भगवान या देवी देवता जो हैं आपके सामान के भूखे नहीं हैं, आप वही सामान उनको चढ़ा रहे हो जो उन्होंने आपको दिया। तो इससे आप क्या कर रहे हैं, आप उनको दे सकते हैं तो अपनी श्रद्धा भाव दीजिए, अपने सच्चे दिल से और सच्चे मन से जो है आप उनकी पूजा करिए। चाहे एक फूल ही चढ़ा दीजिए सच्चे मन से, वही आपका स्वीकार हो जाएगा। आप सच्चे मन से बैठ के अपने मन अपना कनेक्शन बनाते हैं ऊपर वाली अदृश्य शक्ति से, तो आपके बनते काम और ज़्यादा बनेंगे।
तो अब खाना नंबर तीन की बात कर लेते हैं। खाना नंबर तीन में अगर बुध होगा तो ऐसे केस में जो है सबसे पहला तो इन नौ दुर्गों का जो समय है, नौ दिन का ये जो समय है, इन दिनों में आप जो है छोटी कन्याएं जो कि <clears throat> नौ साल से या आठ साल से कम की जो होती हैं कन्याएं, जिनको हम कंजक भी बोलते हैं, जिनकी पूजा की जाती है, अष्ट कई लोग अष्टमी पूजते हैं, कई लोग नवमी पूजते हैं, जो भी जिस हिसाब से जिसकी मान्यता है उस हिसाब से वो ज़रूर पूजे। और इसके साथ साथ अब उपाय क्या करना है आपको, ये चीज़ जो है आपको नोट करना है। सबसे पहले मंदा बुध है तो आपको जो है हरी चीज़ें, हरी चीज़ें यानी कि उन छोटी कन्याओं के लिए आप हरी चीज़ों का दान कर सकते हैं। हरी चीज़ों में जैसे कपड़ा भी हो सकता है, कोई स्टेशनरी का सामान हो सकता है, कॉपी, पेन, पेंसिल, ये चीज़ें हो सकती हैं। आप उनको चूड़ियाँ, अगर चूड़ियाँ अगर देते हैं तो लाल रंग की चूड़ियाँ दीजिए, क्योंकि लाल रंग जो है मंगल का है और मंगल जब बुध के साथ कनेक्ट होता है तब मंदे बुध के असर नहीं रहते हैं, क्योंकि मंगल ही है जो बुध को कंट्रोल कर सकता है। मन, मंगल मंदे बुध के असर को दूर करता है। इसलिए lal kitab में ये कहा गया है कि अगर बुध आपका खाना नंबर आठ में है तो आप छोटी कन्याओं को लाल चूड़ियाँ गिफ्ट करिए। तो यही एक कंसेप्ट है कि मंगल जब बुध के साथ कनेक्शन में आएगा, बुध जो है चूड़ी की गोलाई है और लाल रंग जो है वो मंगल का है। जब बुध के साथ मंगल का कनेक्शन आएगा तब नेगेटिव बुध का जो है असर दूर होगा। इसके साथ साथ <clears throat> अगर मान लीजिए आपका खाना नंबर तीन में बुध है तो आप दुर्गा पूजन जरूर करिए। अब दुर्गा पूजन में जैसी आपकी सहूलियत है उस हिसाब से ज़रूर आप करिए, जैसे कि आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं या दुर्गा चालीसा वगैरह पढ़ सकते हैं या दुर्गा मंदिर वगैरह जाके आप पूजन कर सकते हैं। पर इससे पहले आप जो है अपने टेबल में ये ज़रूर देख लें कि खाना नंबर आठ, खाना नंबर बारह और खाना नंबर दो में कहीं आपसी दुश्मन तो नहीं कि आप मंदिर जाएं और प्रॉब्लम हो जाए। अगर ये खाना नंबर आपके जो बताए गए हैं आठ बारह दो अगर किसी विपरीत प्रभाव से दूर हैं, जैसे कि आपसी दुश्मन इसमें नहीं है, तब आप बेझिझक होकर मंदिर जा सकते हैं और अपनी जो है दुर्गा माता की आप पूजा कर सकते हैं ताकि आपका बुध सही हो। इसके साथ साथ छोटी कन्याओं की जितना आप सेवा कर सकते हैं उतना सेवा करिए। और पेन की पेन वगैरह कई लोगों को लेने की आदत होती है, हरे कपड़े ज़्यादा पहनने की आदत होती है, जिनको बुध मंदा होता है हरे कपड़े ज़्यादा पहनते हैं, घर में चौड़े पत्ते वाले पौधे लगाते हैं, घर में हरियाली ज़्यादा रखते हैं, यहाँ तक कि दीवारों तक का रंग भी कई बार देखा जाता है हरा कर देते हैं। अब जो दीवारों का रंग होता है, घर की दीवारें वगैरह होती हैं, वो हर एक डायरेक्शन को जो है रिप्रेजेंट करती हैं। फर्श जो है खाना नंबर नौ को रिप्रेजेंट करता है, हर एक डायरेक्शन के हिसाब से हर एक चीज़ को रिप्रेजेंट करती हैं। अगर खाना नंबर तीन में है बुध तो वो खाना नंबर नौ और खाना नंबर ग्यारह के आपके जो है बैठे हुए ग्रह या उनसे संबंधित खानों पे वो असर जरूर डालेगा। खाना नंबर तीन के बुध के उपाय के लिए ये और कहा गया है कि तीन ढाक के पत्ते जो है आप जो है बुधवार के दिन कच्चे दूध से धोकर और कहीं वीराने में, वीराना जो होता है वो शनि का होता है, और वहाँ पे जाके आप गड्ढा खोद के दबा के आएँ। <clears throat> तो ये आप कर सकते हैं। आप अगर आपकी कुंड, जन्म कुंडली में जो है बुध खाना नंबर तीन का है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। पर दुर्गा पूजन और छोटी कन्याओं का पूजन तो बेसिक और मस्ट उपाय है कि आपको करना ही करना है। इसके साथ साथ खाना नंबर पाँच में अगर बुध आता है तो यह बृहस्पति के प्रभाव वाले घर में आ जाता है और यहाँ पर जो है बृहस्पति के फल को भी नष्ट करता है। आपकी बुद्धि जो है कहीं ना कहीं जो है आपको मुसीबतों या फिर जो है प्रॉब्लम में डालने वाली हो जाती है। आपके लिए फाइनेंशियली आपके बुद्धि संबंधी चीज़ों में कहीं ना कहीं ये विकार उत्पन्न करता है खाना नंबर पाँच का बुध। तो इसके लिए भी आप दुर्गा पूजन करिए, छोटी कन्याओं का जो है उनको आप गिफ्ट को गिफ्ट वगैरह देते रहिए, हरे कपड़े, चुनरी जो है और साथ में पेन, पेंसिल, कॉपी, ये चीज़ें तो बेसिक हैं, ये आप हर एक कंडीशन में दे सकते हैं। छोटी कन्याओं को उनका पैर छू के आशीर्वाद लीजिए, आशीर्वाद लेते रहिए। अब इसके साथ साथ खाना नंबर पाँच के बुध के लिए जो है गले में तांबे का छेद वाला पैसा, चांदी की चेन या सफ़ेद रंग के सिल्क के धागे में पहनने का उपाय भी लिखा गया है। अब खाना नंबर आठ की बात करते हैं। खाना नंबर आठ में अगर बुध हो तब आप यहाँ पर एक मिट्टी के कुज्जे में यानी कि मिट्टी के बर्तन में देसी खांड भर के देसी खांड भर के कहीं वीराने में दबा के आइए, क्योंकि खाना नंबर आठ में मंगल का प्रभाव आता है। तो मंगल के प्रभाव वाले घर में जो है बुध बैठा हुआ है, बुध को सही करने के लिए मंगल का कनेक्शन देना होता है जो कि देसी खांड है। तो देसी खांड जब आप दबाएंगे कहीं वीराने में जाके तो खाना नंबर आठ का बुध जो कि मुर्दे पे चढ़ाया हुआ फूल भी कहलाता है, वहाँ पर जो है मंगल के प्रभाव से बुध के नेगेटिव इफेक्ट्स कम होंगे। इसके साथ साथ कहीं आपके घर के आसपास कहीं गरीब कन्याएं वगैरह होती हैं, आप गरीबों का जो लोग झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं उन लोगों को जहाँ पर भी जगह मिल जाए वो रह लेते हैं, चाहे वो कैसी भी जगह हो, चाहे वो डंपिंग ग्राउंड हो, कचरा फेंकने वाली जगह हो, चाहे वो शमशान ही क्यों ना हो। तो शमशान के पास अगर आप ये चीज़ का ध्यान रखिए, अगर कहीं पर शमशान है और शमशान के पास कोई घर है जहाँ पर छोटी कन्याएं रहती हैं तो उनका आशीर्वाद लेना खाना नंबर आठ के बुध के लिए जो है वरदान का काम करता है। उनके पास जाके आप उनका आशीर्वाद लीजिए, उनकी सेवा करिए, उनको जो आप आपका मन करता है कि आप इनको गिफ्ट देना चाहते हैं तो पेन, कॉपी, पेंसिल ये चीज़ें आप गिफ्ट करिए, उनको लाल चूड़ियाँ वगैरह गिफ्ट करिए, उनका पैर छूकर जो है आशीर्वाद लीजिए। खाना नंबर नौ का बुध भी मंदा कहलाता है, तो इस केस में भी आप दुर्गा पूजन साथ साथ करेंगे, छोटी कन्याओं का आशीर्वाद लेंगे और साथ ही साथ एक लोहे की गोली जो है लाल रंग करके आप अपनी जेब में रखेंगे। इसके साथ साथ अगर हम बात करें खाना नंबर नौ के बुध की, तो बुध के मसनूई पार्ट जो होते हैं वो बृहस्पति और राहु होते हैं। अगर राहु जो है खाना नंबर नौ में अच्छा नहीं है और क्योंकि जो है अब बचा बृहस्पति, दो पार्ट हुए बुध के, बृहस्पति और राहु। खाना नंबर नौ में बृहस्पति अच्छा है, राहु अच्छा नहीं है। तो इसलिए हम राहु के पार्ट को यानी कि रांगा या लेड या सिक्का, जिसे हम कहते हैं सिक्का या सीसा, अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग चीज़ें बोली जाती हैं, बट कॉमन एक ही बात होती है, वो लेड होती है। लेड का मतलब होता है सीसा, रांगा या सिक्का, ये एक ही चीज़ है। कई लोग कंफ्यूज होते हैं। तो ऐसे केस में जो है आप रांगा लेके कहीं कुएं वगैरह में फेंक सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो राहु का पार्ट है वो जाएगा खाना नंबर छः की तरफ, तो वहाँ पे रह गया सिर्फ बृहस्पति। तो खाना नंबर नौ में बैठा बुध का हमने एक पार्ट हटा दिया और वहाँ पे रह गया बृहस्पति, यानी कि बुध को हमने लंगड़ा कर दिया, वहाँ पे बृहस्पति रह गया, तो बृहस्पति अब खाना नंबर नौ में अच्छा है। तो ये चीज़ एक मसनूई के पार्ट की होती है, जिसे हम अलग अलग जो है ज़रूरतों के हिसाब से किसी भी एक पार्ट को, एक ग्रह को दो हिस्सों में डिवाइड करके ग्रह फल राशिफल के कंसेप्ट को समझते हुए हम उसके पार्ट को लेके किसी अच्छे खाने में जहाँ पर उसकी अच्छे रिजल्ट आते हैं वहाँ पर उसकी वस्तु को पहुँचाते हैं, ताकि दो ग्रहों से मिलकर जो एक ग्रह बना है उसका हाफ पार्ट रह जाए और वही ज़रूरी पार्ट हम वहाँ छोड़ते हैं जिस घर में वो अच्छा हो। अब बात करते हैं खाना नंबर बारह के या खाना नंबर ग्यारह, चलिए बात कर लेते हैं। खाना नंबर ग्यारह में जो है जो है lal kitab में ये कहा गया है उल्लू का पट्टा, यानी कि अपनी बेवकूफ़ी और अपनी गलतियों के कारण जो है खाना नंबर ग्यारह का बुध जो है नेगेटिव आपसे करवाता है रिजल्ट्स, और ये नेगेटिव रिजल्ट्स जो है आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। इसके साथ साथ अब खाना नंबर ग्यारह के बुध के लिए उपाय के लिए क्या कहा गया, यही कहा गया कि आप जो है गले में तांबे का एक पैसा पहन के रखिए। वो तांबे का पैसा चाहे तो आप लाल धागे में पहन सकते हैं, क्योंकि हमें जो है नॉर्मली सूर्य को यहाँ पे अच्छा करना है, क्योंकि जो है सूर्य अब उसका बुध का मित्र है। तो खाना नंबर एक जो है पूर्व दिशा जो है आपकी बनती है, पूर्व की दीवार, घर की पूर्व की दीवार की तरफ आप जो है रथ गाड़ी या फिर सूर्य संबंधित कारक वस्तुएं जैसे कि आप तांबा, रथ गाड़ी, ये चीज़ें आप वहाँ पे स्थापित कर सकते हैं। अब खाना नंबर बारह की बात कर लेते हैं। खाना नंबर बारह जो है बुध के लिए नीच प्रभाव का घर है और यहाँ पर ये नीच जो है रिजल्ट देता है। बहुत सारे इसके नेगेटिव रिजल्ट्स होते हैं। दुर्गा पूजन आपने करना ही करना है, छोटी कन्याओं का आपने मान करना है, हरी चीज़ें जो है आपने किसी से फ्री में नहीं लेनी है। पेन वगैरह जो होते हैं, कई लोगों को आदत होती है किसी का पेन लिया अपने पॉकेट में रख लिया, ऐसा बिल्कुल ना करें। आप जो है डोनेट करें, आप दान करें। एक पेन मार्केट में अगर आप पूरा बॉक्स भी खरीदेंगे तो आपको एक पेन मुश्किल से दो या चार रुपए के बीच में मिल जाएगा। तो आपको क्या मतलब इसमें प्रॉब्लम है, दो चार रुपए का एक पेन जो है आपको पड़ रहा है, पूरा बॉक्स खरीदिए, लोगों को फ्री में डोनेट करिए। लो मेरे पास आए थे बहुत सारे गिफ्ट, मैं गिफ्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये कह के आप डोनेट करते रहिए ताकि आपका बुध जो है नेगेटिव जो आपने कर लिया है लोगों से फ्री पेन ले लेके <clears throat> और ये सब चीज़ें, इन सब का जो है मंदा प्रभाव आपके ऊपर ना पड़े।
बुध संबंधी यानी कि हरे कपड़े, साबुत मूंग की दाल, ये बुधवार के दिन अवॉइड करें। और जो है एक स्टील का छल्ला जो है छोटी उंगली में पहन के रखिए। स्टील के छल्ले की बहुत ही इंपॉर्टेंस है, मैं हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ। आपका बुध खराब है, आपका राहु खराब है तो आपको ज़रूरी स्टील का छल्ला पहनना। आपका बुध जो है, क्योंकि देखिए राहु और बुध ये दोनों के दोनों ही, अगर राहु दिमाग की हलचल है तो बुध आपकी सोच विचार है, आपकी कम्युनिकेशन है। अगर इन दोनों में से कोई भी ख़राब हो जाता है तो बुध जो है नेचुरली ख़राब हो जाता है। तो छोटी उंगली या फिर देखिए आप छोटी उंगली या बीच की उंगली दोनों में से किसी भी उंगली में स्टील का छल्ला जो है बिना जोड़, बिना कट, बिना टाँके का पहन के रखिए। और ये जो होता है छल्ला जो होता है स्टेनलेस स्टील का होता है, इसमें कोई जोड़ टाँका नहीं होता। आप लोगों को अगर मार्केट में मिलने में कोई परेशानी हो रही है तो मेरे पास एक नंबर से लेके बीस नंबर तक सारे साइजेस अवेलेबल हैं, आप मंगवा सकते हैं कि क्योंकि ये स्पेशल बुध की रेमेडी के लिए, बुध के उपाय के लिए ही मैंने बनवाए हैं। आप लोगों के एड्रेस पे भेज दिए जाएंगे। बाकी और भी कोई जो है आपको उपाय का सामान नहीं मिल रहा, आप बेझिझक होकर मुझे बता सकते हैं, आपके एड्रेस पे भेजा जाएगा। मेरा सामान जो है इंडिया और अब्रॉड हर जगह जाता है, ऐसी कोई इशू नहीं है। और जो एक्चुअल रेमेडी का सामान होता है, चाहे वो शुद्ध हो, ये चीज़ की सबसे पहले इम्पोर्टेंस दी जाती है। मार्केट में आप अगर चांदी का चौकोर टुकड़ा भी लेने जाते हैं तो वो सत्तर परसेंट चांदी के हिसाब से मिलता है, उसमें मिक्सचर होता है। मगर lal kitab में जो बात की गई है वो शुद्ध चीज़ों की बात की गई है। जो हमारे हम जो देते हैं लोगों को चांदी का टुकड़ा भी देते हैं, वो ट्रिपल नाइन चांदी का होता है, यानी कि बिल्कुल शुद्ध चांदी की ईंटें मंगवा के उनकी कटिंग करवा के वो टुकड़े बनवाए जाते हैं। चांदी का सामान हो गया, तांबे के सिक्के हो गए, लेड हो गया यानी कि सिक्का रांगा जिसे हम कहते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो lal kitab में यूज़ होती हैं। आप लोगों को अगर लेने में मार्केट में प्रॉब्लम आ रही है तो आप बताइए, आपके एड्रेस पे भेजा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप उपाय जो है सही ढंग से करिए ताकि आपका जो है उपाय आपका फलीभूत हो। बाकी खाना नंबर बारह का बुध का स्टील का छल्ला का एक उपाय है और एक खाली मटकी का उपाय है, जो कि आपको बुधवार के दिन जल प्रवाह करनी है। अपने दांतों को ध्यान रखिए, अपने दांतों को फिटकरी से साफ करिए और साथ ही साथ दुर्गा पूजन जरूर करिए, छोटी कन्याओं का आशीर्वाद लीजिए। ये सब करके जो है आप बुध के जो है नेगेटिव जो है असरों से बच सकते हैं, क्योंकि ये नवरात्र का दिन है और बहुत ही पावन दिन है। मैं तो यही कामना करूंगा कि माता रानी आप घर, आप लोगों के घर में सुख समृद्धि लेकर आए, आप लोगों के जो है काम बिगड़ रहे थे वो काम बन, बने और साथ में जो आपके मंदे ग्रह आपके ऊपर नेगेटिव प्रभाव डाल रहे थे उनसे आप बाहर निकलें, आपकी परेशानियां दूर हों। तो इसी इन्फॉर्मेशन के साथ मैं ये आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि जिन लोगों को किताबें चाहिए ला, lal kitab की 1952 की पंडित वेणी माधव जी की, क्योंकि मैं और किसी किताब की बात नहीं करता हूँ, कई लोग मुझे फ़ोन भी करते हैं तो दूसरे राइटर्स के बारे में पूछते हैं, तो कृपया वो ऐसा ना करें। देखिए मैं किसी और किताब की बात ही नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ ओरिजिनल चीज़ की बात करता हूँ जो कि लिखी गई है पंडित वेणी माधव जी द्वारा। उन्होंने एक्चुअल उर्दू वर्जन जो पंडित रूपचंद जोशी जी का था, उस वर्जन को हिंदी में लिप्यांतरण करके उन्होंने 1952, यानी कि वैसे तो lal kitab के पांच वर्जन हैं जो कि 1939 से शुरू हो जाते हैं, <clears throat> 1939, 1940, 1941, 1942, 1952, ठीक है, ये पांच वर्जन हैं। मगर 1952 जो है उसमें सभी किताबों का निचोड़ है, उसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा, उपाय भी मिल जाएंगे आपको, व्याख्या भी मिल जाएगी, हर एक ग्रह की व्याख्या मिल जाएगी, कंप्लीट जिसे हम कहते हैं वो 1952 की बुक ही है। तो जिन लोगों को चाहिए बुक वो अपना एड्रेस वगैरह डिटेल वगैरह मुझे WhatsApp कर सकते हैं, ताकि उनके एड्रेस पे ये किताबें वगैरह भेज दी जाएँ। और कॉल करने से बेटर यही है कि मुझे आप WhatsApp करके ही बात करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि थोड़ा मेरा टाइट शेड्यूल रहता है कि बात करना मेरे लिए ज़्यादा पॉसिबल नहीं रहता है। जैसे ही आपका WhatsApp आएगा, अगर मैं फ्री होऊंगा तो मैं आपको कहूँगा कि आप मुझसे बात करें फ़ोन पर, तो उस हिसाब से थोड़ा मेरा भी आ, आप मजबूरी को समझिए। बाकी नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।